कभी कभी इंसान सच में हार जाता है, खामोश रहते रहते, सब्र करते करते, रिश्ते निभाते निभाते या अपनी सफाइयां देते देते, अपनों को मनाते मनाते। लेकिन याद रखिएगा कि हार कर जीतने वाले को ही बाजीगर कहते हैं। नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत आपके अपने चैनल में मासिक राशिफल सितंबर 2023 के इस विशेष एपिसोड में। ये एपिसोड वृषभ राशि के लिए है और ये राशिफल आपकी राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है। तो आइए अब आरंभ करते हैं आप वृषभ राशि के लिए मासिक राशिफल सितंबर 2023। सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूं आपकी इनकम और प्रॉफिट के बारे में। जहां तक गेन, प्रॉफिट, सक्सेस का सवाल है, राशि से इलेवेंथ हाउस लाभ भाव से इसका विश्लेषण किया जाता है। लाभ भाव के अधिपति बृहस्पति हैं, राशि से बारहवें भाव में नाश भाव में राहु के साथ में विराजमान है। लेकिन 4 सितंबर 2023 से जब बृहस्पति वक्री हो जाएंगे, वहां से आपके लिए स्थितियां कुछ बेटर होने लगेंगी। अर्थात आपकी जो यात्राएं ज़्यादा हो सकती है, एक्सपेंसेस ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन वो एक्सपेंसेस जो भी होंगे शुभ कार्यों के लिए हो सकते हैं, इन्वेस्टमेंट ज़्यादा हो सकता है, या कोई न कोई घर के मांगलिक कार्यों के लिए, विवाह के कार्यों के लिए, ऑर्नामेंट्स के लिए गोल्ड पर आपका इन्वेस्टमेंट हो सकता है, एक्सपेंसेस हो सकते हैं, खर्च हो सकते हैं, या घर को रंग रोगन जो करवाने के ऊपर एक्सपेंसेस हो सकता है। ठीक, जहाँ तक जॉब वालों का सवाल है, आप में से जो भी लोग जॉब में हैं उन लोगों को अपने जो ऑफिस के काम के कारण आपको ट्रैवल करना पड़ सकता है, आपको भागदौड़ ज़्यादा करनी पड़ सकती है और हो सकता है आप अपने काम से अति व्यस्तता से संतुष्ट ना हो पाएँ, लेकिन आपकी मेहनत आपके प्रमोशन के लिए जिम्मेदार होगी। इसलिए अपने कामों पर अपनी जो भी दिनचर्या उसके ऊपर जी जान लगा दीजिए, उसका भरपूर फायदा लाभ आपको मिलने वाला है। जो लोग प्रोफेशनल्स हैं और स्पेशली फाइनेंशियल प्रोफेशनल्स या इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े हुए लोग या जो गवर्नमेंट प्रोफेशनल 17 सितंबर के बाद में वे लोग अति व्यस्त होंगे या आपके कामकाजों भारी व्यस्तता जागृत हो जाएगी, आपको ज़्यादा अधिकार दे दिए जाएंगे, उससे भी आपको भागदौड़ ज़्यादा करनी पड़ेगी या आपको अपने डिसीजंस को बहुत कंट्रोल करना पड़ेगा, मैनेज करना पड़ेगा। जो लोग बिजनेसमैन हैं वे लोग अपनी रिस्क को मैनेज करने का काम कर रहे हैं। जो भी लिक्विडिटी आपकी बाहर है उनको जितनी जल्दी हो अपने हाथ में कंट्रोल कीजिए। जब भी समय नेगेटिव होता है तो क्या होता है, सबसे पहले अपना पैसा फंसता है। तो ऐसी स्थिति में जो भी उधारी है उसको जितनी जल्दी हो उस उस स्पीड में कवर अप कीजिए और रिस्क को मैनेज कीजिए, वो आपके लिए ज़्यादा बेटर है। जो भी नया काम करना है सोच समझ करके करें।
हालांकि स्थितियां नेगेटिव नहीं है, लेकिन यहाँ पर फाइनेंशियल मैनेजमेंट करने की आवश्यकता है। सेक्टर के बारे में बात करें तो वे लोग जो फाइनेंस या फाइनेंशियल ब्रोकरेज का काम करते हैं, बैंकिंग सेक्टर में है, फाइनेंस के सेक्टर में है, स्टॉक ब्रोकिंग के सेक्टर में है या राजनीति के सेक्टर में है, जो एजुकेशन के सेक्टर की बात कर सकते हैं, बेकरी या यूटेंसिल से संबंधित कामकाज करने वाले लोगों के लिए भी यहाँ पर सावधानी से काम करने की सलाह दे रहा हूँ। लेकिन वो लोग जो इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित कामकाज करते हैं, land and building, building material या construction, real estate, property market, उससे संबंधित जो लोग भी कामकाज करते हैं उनके लिए यहाँ पर एक प्रकार से बारिश होने वाली है आपके लिए गेन की, प्रॉफिट की। इसलिए संभावनाओं को जानते रहिए, संभावनाओं को पहचानते रहिए और उन संभावनाओं का दोहन कीजिए या उसका फायदा उठाइए। जो जागता है वही फायदा उठाता है, ये हमेशा याद रखिए। 17 सितंबर से जो ही सूर्य राशि से फिफ्थ हाउस में आ जाएंगे, कन्या राशि में आ जाएंगे, तो लाभ भाव पर दृष्टि होगी और उस स्थिति में आपके लिए भारी संभावनाएं हो जाएगी, आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाएगा और सरकारी योजनाओं से लाभ कमाने की स्थिति में आप, आप आसानी से आ जाएंगे। तो ऐसी स्थिति में आप में से जो लोग भी गवर्नमेंट सेक्टर में, उन लोगों के लिए भी यहाँ स्थितियाँ प्रॉफिटेबल की है, वो आने वाले 17 सितंबर से। आइए अब बात करें आपके पारिवारिक सुख की। सितंबर 2023 में आपके अधिकारों में वृद्धि होगी, बातचीत से फैसले होंगे या अधिकारों के साथ में कुछ न कुछ आपको गेन मिलेगा। तो ऐसी स्थिति में सामंजस्य नजर आएगा और थोड़ी समझबूझ से आप नए रिश्तों को बना सकते हैं या रिश्तों को वापस सुदृढ़ बना सकते हैं और उससे लाभ कमा सकते हैं। आपके घर परिवार के सदस्यों की आर्थिक उन्नति होगी, समृद्धि वाली स्थिति आ जाएगी और हो सकता है घर में कोई न कोई नया मांगलिक कार्य का आरंभ हो या उसकी सूचना आपको मिल जाए, कोई न कोई रिश्ता तय होने की स्थिति आपको सुनाई दे सकती है या उसकी सूचना आपको मिल सकती है। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर घर में एक प्रकार से सुखद स्थितियों का निर्माण होना निश्चित है और आप लंबे समय के बाद में अपने परिवार को एकजुट होता देख पाएंगे और उसमें आपकी भूमिका महत्वपूर्ण हो सकती है। आइए अब बात करें आपकी एजुकेशन की। राशि से फिफ्थ हाउस से एजुकेशन के बारे में विचार किया जाता है और यहाँ पर मंगल विराजमान है। मंगल को टेक्निकल, इलेक्ट्रिकल, लॉ और या फिर एनर्जी से संबंधित जो भी कामकाज है, कंप्यूटर से संबंधित जो भी कामकाज है उसके लिए जाना जाता है। तो इन सेक्टर में जो लोग भी स्टडीज़ कर रहे हैं, जो स्टूडेंट हैं, उनके लिए यहाँ पर स्थितियाँ बहुत सुखद है। राशि से फिफ्थ हाउस में जो राशि है वो कन्या राशि है। कन्या राशि का अधिपति बुध है, जो एक त्रिकोण के अधिपति होकर के केंद्र में विराजमान है। सूर्य बुध साथ में होकर के बुध आदित्य योग का निर्माण हो रहा है। बृहस्पति की सुख सुखद या शुभ दृष्टि है, उसका भी आपको लाभ मिलेगा। जो लोग भी मार्केटिंग के स्टूडेंट हैं, इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट हैं, मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हैं, उन लोगों के लिए यहाँ संभावनाएं बहुत बलवान है। जो म्यूजिक या म्यूजिक से संबंधित कोई न कोई क्षेत्रों में स्टडीज़ कर रहे हैं, उनके लिए यहाँ पर संभावनाएं सफलता की है, आगे बढ़ने की है। सत्रह सितंबर को सूर्य भी राशि से फिफ्थ हाउस में आ जाएंगे, तो उस समय जो लोग भी गवर्नमेंट के एग्जाम देने वाले हैं, गवर्नमेंट सेक्टर में ऑलरेडी और अपने आप को अपग्रेड करने वाले लोग हैं, या आपने एनडीए में एग्ज़ाम दे रखा है, या आप कोई पुलिस में हैं और ऑलरेडी कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं, कोई इंटरव्यू दे रहे हैं, या फिर वे लोग जो एथलीट हैं, स्पोर्ट्स पर्सन हैं, उन लोगों को भी कोई टूर्नामेंट में जाने का या कोई मैच में जाने का अवसर मिल रहा है, तो उसमें आप बहुत अच्छी एनर्जी दिखा सकते हैं, नाम दिखा सकते हैं, अपना नाम कमा सकते हैं और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सक्सेस प्राप्त कर सकते हैं। अब कंप्यूटर या computer science, civil engineering, law, agriculture, Ayurveda और साथ ही साथ वे लोग जो कोई न कोई जो एथलीट से संबंधित स्टडीज़ में हैं, उन लोगों के लिए भी यहाँ पर भारी संभावनाएं हैं। और साथ ही साथ जो लोग पावर सेक्टर में हैं, जो लोग लॉ के सेक्टर में हैं, आप चाहे एनडीए का कोई स्टडीज़ कर रहे हैं, आप चाहे कोई लॉ की स्टडी कर रहे हैं, आप या आप कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं पुलिस के लिए या सेना के लिए, उसमें भी स्थितियां आपके लिए बहुत सफलतादायक है। और ऐसे में यदि कोई भी इंटरव्यू होता है या कोई भी पार्टिसिपेशन आपको करना पड़ता है, तो उसमें आपकी जीत, उसमें आपकी सफलता निश्चित दिखाई देती है। इसलिए आप कमर कस लीजिए और जी जान लगा दीजिए, क्योंकि सक्सेस आपको मिलना तय है। आइए अब बात करें आपके स्वास्थ्य की। रोग भाव से सिक्स्थ हाउस से स्वास्थ्य के बारे में जानकारी ली जाती है। तो ऐसी स्थिति में वे लोग जो खाने पीने के शौकीन हैं या जिनका इम्यूनल जो सिस्टम है, हाजमा है, उनका एक प्रकार से कमज़ोर है, उन लोगों को यहाँ पर ज़्यादा देखभाल करनी पड़ेगी, ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। जो लोग डायबिटिक हैं उनको भी एक्स्ट्रा केयर रखनी पड़ेगी। जो वृद्ध लोग हैं या जो जो दिमागी मरीज हैं, मनोरोगी हैं, डिप्रेशन के मरीज हैं, उन लोगों के ऊपर भी एक्स्ट्रा केयर रखनी पड़ेगी, नज़र रखनी पड़ेगी, अन्यथा वो या या ये बोल सकते हैं जो पार्किंसन के, अल्जाइमर्स के, डायमेंशिया के मरीज़ हैं, उन लोगों को इस समय ज़्यादा खतरा है, ज़्यादा नेगेटिविटी है, उनकी बीमारी बढ़ सकती है या वो अनायास ही घर से निकल सकते हैं, फिर उनको याद ही नहीं आएगा कि वापस कहाँ जाना है। तो आपके घर में यदि ऐसे कोई मरीज़ हैं तो उनके ऊपर आपको एक्स्ट्रा केयर रखनी है और एक केयर और रखनी है।
सितंबर में आग का खतरा लगा रहेगा, तो ऐसी स्थिति में जो कोई भी ये जो अपने आप ही कनेक्शन कर लेते हैं या लूज कनेक्शन छोड़ देते हैं, ध्यान नहीं देते हैं, लापरवाह स्थिति में है, चाहे आपकी दुकान है, चाहे शोरूम है, चाहे घर है, आपको जो आगजनी के खतरे को देखते हुए जो भी वृषभ राशि के लोग हैं उन लोगों को एक्स्ट्रा केयर रखनी पड़ेगी। और जो भी ऐसे इक्विपमेंट है जिसको आपने बहुत ही कमजोरी से जोड़ा गया है उसको जितनी जल्दी हो उतनी जल्दी ठीक कराएं, अन्यथा आप भारी नुकसान का सामना कर सकते हैं। आइए अब बात करें आपके दाम्पत्य सुख की, गृहस्थ सुख की। राशि से सप्तम भाव से इसका विश्लेषण किया जाता है। सप्तम भाव के अधिपति अर्थात केंद्र के अधिपति त्रिकोण में विराजमान है, ये राजयोग की स्थिति है। शनि जो कि भाग्य और कर्म दोनों के मालिक है उसकी दृष्टि है, और शुक्र जो कि दाम्पत्य सुख के कारक हैं वे भी चंद्रमा के भाव में अर्थात चंद्रमा की राशि में और पराक्रम भाव में है। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर गृहस्थ सुख से संतुष्टि, रोमांस में वृद्धि, अपनत्व, स्नेह, समर्पण, ये सब कुछ आपको भरपूर बारिश के रूप में नजर आएगा, बारिश के रूप में आपको मिलेगा। अर्थात संतुष्टि से ज़्यादा आप यहाँ पर रोमांचित रहेंगी और जो बातचीत का स्तर है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। अर्थात यहाँ पर आपकी ट्यूनिंग बहुत बेहतर होगी और जिन लोगों की नई नई शादी हुई है वे लोग यहाँ पर इस मौसम में बहुत रोमांचित होंगे। अर्थात इस मौसम से आपके अंदर भी कोई न कोई कला, चाहे वो गायन की कला हो, वो वो बहुत अच्छी निखर सकती है, या आप एक दूसरे को प्रभावित करने के लिए भी मौसम का सहारा ले सकते हैं। ये समय आपके लिए बेहतरीन है। और जिन लोगों के शादी की बातचीत चल रही है वो भी यहाँ पर जो आगे बढ़ेगी, अर्थात बातचीत का दायरा, बातचीत की जो अवधि है वो बार बार लंबी हो जाएगी या अवधि बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, तो उसमें संभावना है कि वो रिश्ता आपका तय हो जाए। जिन दंपतियों के बीच में कोई विवाद चल रहा है वो भी विवाद यहाँ आकर के सॉर्ट आउट हो सकता है। थोड़ा सा अपने ईगो को साइड में कर लीजिए और बातचीत करना आरंभ कर दीजिए, तो वो स्थितियाँ आपकी सुखद हो सकती है। अर्थात जो भी नेगेटिविटी है वो समाप्त हो सकती है, वापस रिश्ते सुधर सकते हैं, क्योंकि ये समय काल आपके लिए, रिश्तों के लिए, दाम्पत्य सुख के लिए बहुत बेहतरीन है। या एक प्रकार से सुखद संयोग बना हुआ है जिसमें जो भी विवाद है वो विवाद हल हो सकते हैं। आइए अब बात करें हाउसवाइफ के बारे में, गृहिणियों के बारे में। सितंबर 2023 आपके लिए यश प्राप्ति का है, सुख सुविधाएं भोगने का है, स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना पड़ेगा और हो सकता है सितंबर माह में यदा कदा सास ससुर का एक प्रकार से तानाशाही रवैया आपको देखना पड़े, लेकिन आपको हाइपर एक्टिव नहीं होना है, आपको इमीडिएट जो रिएक्शन देते हैं वो नहीं देना है, क्योंकि वो आपके यश पर कोई न कोई दाग ही लगाएगा, प्रॉब्लम ही क्रिएट करेगा। अन्यथा आपका ये माह काफ़ी ज़्यादा सुखद रहने वाला है।
आपकी यात्राएं होने वाली है या आपको अपने घर के पारिवारिक फंक्शन में अग्रणी भूमिका निभाने का मौका मिल सकता है और आपकी अपनी पर्सनल लाइफ बहुत अच्छी होने वाली है। आइए अब बात करें उन लोगों की जिनकी गहरी फ्रेंडशिप चल रही है या वे लोग जो प्रेम प्रसंगों में, कोई रिलेशनशिप में। सितंबर 2023 में स्नेह अपनत्व भरपूर मिलेगा या ये बोल सकते हैं कि बातचीत बहुत अच्छी होगी। समय का भरपूर आप फायदा उठाएंगे, एक दूसरे को जान पहचान करेंगे, आपका बाहर घूमने का या आउटिंग का प्रोग्राम भी बन सकता है। लेकिन 17 सितंबर 2023 को जब सूर्य राशि से फिफ्थ हाउस में आ जाएंगे और क्योंकि प्रेम प्रसंगों की बातें या प्रेम प्रसंगों के बारे में जो भी विचार है वो सब राशि से फिफ्थ हाउस, सेवंथ हाउस और शुक्र से देखे जाते हैं, तो ऐसी स्थिति में मंगल ऑलरेडी वहां पर है और सूर्य के आने से बातचीत में रूखापन नजर आ सकता है या कुछ न कुछ अकड़ नजर आ सकती है, ईगो की भावना डेवलप हो सकती है। ऐसी स्थिति में आपको समझना पड़ेगा, आपको थोड़ा सा शांत रहना पड़ेगा। रिश्तों को संभालने में एडजस्टमेंट हमेशा ढूंढना पड़ता है और वो ढूंढने के अंदर अपने आप को साइडलाइन भी करना पड़ता है या अपने आप को कभी शांत भी रखना पड़ता है या बहुत कुछ सुनना पड़ता है। समय रहने पर वापस उसका रेस्पॉन्ड भी दिया जा सकता है। तो ऐसी स्थिति में यहाँ ये माह थोड़ा सा 17 सितंबर देखें तो बहुत अच्छा है या एनर्जी से भरपूर है, लेकिन 17 सितंबर के बाद में यदा कदा आपको बातचीत में रूखापन आप देख पाएंगे या स्वार्थ की भावना आपको दिखाई दे सकती है, तो उसको आपने मैनेज करना चाहिए। आइए अब बात करें आपके जॉब, प्रोफेशन, कैरियर या बिजनेस के बारे में। और इन सभी के लिए एक भाव जिम्मेदार है, वो है राशि से दसम भाव अर्थात आपका कर्म भाव, प्रोफेशन भाव, और वहां पर शनि विराजमान है। राशि से दसम भाव में स्वराशि के शनि आपको पंच महापुरुष में से एक योग शश योग का साथ दे रहे हैं और वो शनि भाग्य के अधिपति होकर के, एक त्रिकोण के अधिपति होकर के केंद्र में विराजमान है। यह राजयोग की स्थिति है। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर एनर्जी भरपूर रहेगी, स्ट्रेंथ भरपूर रहेगी, कामकाज के मौके ज़्यादा मिलेंगे, आगे बढ़ने के लिए मौके ज़्यादा मिलेंगे। और जो लोग मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के लोग हैं वो यहाँ पर भरपूर कामकाज पाएंगे, नई नई डील पाएंगे या उनको सर उठाने का मौका नहीं मिलेगा, इतना ज़्यादा काम आपके पास में होगा। और वे लोग जो मशीनरी का काम करते हैं, जो सप्लाई का काम करते हैं, जो सप्लाई की चेन संभालते हैं या जो वो लोग रिपेयरिंग सेक्शन से जुड़े हुए, रिपेयरिंग सेक्टर से जुड़े हुए हैं, उन लोगों के लिए भी यहाँ पर नई नई संभावनाएं बनी हुई है। स्थितियाँ बहुत सुखद है। 17 सितंबर तक सूर्य की दृष्टि भी राशि से जो दसम भाव पर है, तो ऐसी स्थिति में जो लोग भी गवर्नमेंट सेक्टर के लोग हैं उन लोगों को भी यहाँ पर बेहतरीन स्ट्रेंथ मिलेगी या वो लोग भी पावरफुल जो सिचुएशन में होंगे, आपके डिसीजंस बहुत सही होंगे।
सूर्य और बुध दोनों ही एक साथ में विराजमान है। इस स्थिति को बुधादित्य योग बोला जाता है और यहाँ पर बुद्धि बल की स्थिति सबसे ज़्यादा प्रबल होती है या या प्रज्ञावान होती है। ऐसी स्थिति में आपके बिजनेस पर, आपके जॉब पर, आपके कामकाज पर, आपके प्रोफेशन पर बुद्धिमत्ता की छाप स्पष्ट दिखाई देगी। तो आप में से वे लोग जो फैशन और कॉस्मेटिक से जुड़े हुए हैं, फिल्म लाइन या टीवी लाइन से जुड़े हुए हैं, उन लोगों के लिए भी स्थितियां बहुत सुखद है सितंबर 2023 में। तो वे लोग जो मार्केटिंग के लोग हैं या इंश्योरेंस के लोग हैं, स्टैंड अप आर्टिस्ट हैं, संगीत के क्षेत्र में हैं या अपना ब्लॉग चलाते हैं, अपना न्यूज़ चैनल चलाते हैं या एंकरिंग का काम करते हैं, आप स्पीकर हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, स्टेज आर्टिस्ट हैं, आप लोगों के लिए अपनी संभावनाएं बहुत शानदार बनी हुई है, उसका आपको फ़ायदा उठाना चाहिए। सब मिला करके आपके कैरियर में ये समय माइलस्टोन है, उसका फ़ायदा आपको मेहनत करने से ज़रूर मिलने वाला है। इसलिए आराम से सोना नहीं है, समय व्यतीत नहीं करना है, अपने क्षेत्र में जो कुछ भी कर सकते हैं, इसलिए आसपास आपको देखना है, लोगों से बातचीत करनी है, कुछ अपने आप को नए ढंग से पेश करिए, कुछ अपने आप में कुछ चेंजेस करिए, जो कमियां हैं उनको दूर करिए। जो लोग जॉब कर रहे हैं वो यहाँ पर फायदे में रहेंगे। आपको हो सकता है जॉब वर्क मिले, आपको हो सकता है ओवर टाइम करने को मिले, सब मिला करके आपकी स्ट्रेंथ बढ़ेगी, आपकी वैल्यू बढ़ेगी। जो लोग प्रोफेशनल्स हैं उन प्रोफेशनल्स को भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा व्यस्तता मिलेगी, बहुत काम करने को मिलेगा, यात्राएं आपकी बहुत होंगी, तो साथ ही साथ भाग्य का साथ आपको ज़बरदस्त मिलेगा। जो कुछ दूसरे सोच भी नहीं सकते उस लेवल पर आप पहुंच सकते हैं, वो डील, वो वो वैल्यू आपको मिल सकती है, वो नेम फेम आपको मिल सकता है। जो लोग बिजनेसमैन हैं उनके लिए यहाँ पर अपना वॉल्यूम, अपनी स्ट्रेंथ बढ़ाने का मौका है, अपने कामकाज को बढ़ाने का मौका है। और साथ ही साथ जो लोग आपको मिलेंगे, जो मीटिंग्स होगी, उन मीटिंग को ध्यान से अगर आप बातचीत करेंगे, सुनेंगे, उसको रिकॉर्ड करके देखेंगे तो आपको उसमें से कई आइडिया निकलते हुए दिखाई देंगे। तो आप जब बातचीत करें सिर्फ अपने मतलब से ही मतलब नहीं रखें, सामने वाला क्या काम कर रहा है, किस स्टाइल से काम कर, कर रहा है, आपके अंदर वो स्ट्रेंथ होनी चाहिए मार्केटिंग वाली कि आप उससे पूछताछ करके ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी निकाल पाएँ, तो वो आपके बिजनेस के लिए भी फ़ायदेमंद हो सकती है। आप ऑब्जर्व करिए अपने स्टाफ को, अपने लोगों को, या वो जो भी आपके कंपटीटर्स हैं उनको ऑब्जर्व करिए, उनसे भी बहुत कुछ सीख सकते हैं। ये समय काल आपको बहुत आगे बढ़ाने वाला है, इसलिए यहाँ पर जी जान लगा दीजिए। आइए अब बात करें मासिक राशि सितंबर 2023 के उपायों के बारे में। भूमि भवन के बारे में यहाँ पर स्थितियाँ बहुत अच्छी है।
तो ऐसी स्थिति में जो कोई भी बातचीत होती है पेरेंटल प्रॉपर्टी से संबंधित, जमीन जायदाद से संबंधित, या आपको कुछ खरीदना है और उसमें व्यवधान आ रहे हैं, तो आपको भूमि भवन सुख जो कलश होता है उसका आपको प्रयोग करना है। उस एक ही कलश में बहुत सारी सामग्री है, आपको क्या दान करना है, आपको किस भगवान की पूजा करनी है, कौन से यंत्र से पूजा करनी है, आपको क्या धारण करना है, ये सब कुछ एक ही कलश में बहुत सारी सामग्री का एक प्रकार से जो स-, जो संयोग है, जो युति है, वो ही एक कलश में संपूर्ण विधि विधान के साथ में। सेकंड स्थिति है वो है यहाँ पर इनकम की, अपने आप को इम्प्रूव करने की। तो ऐसी स्थिति में जो यंत्र आपने सुना होगा चौंतीसा यंत्र, लक्ष्मी की कोई भी फोटो देखेंगे उसके आसपास एक यंत्र बना हुआ है, संख्याएं कुछ लिखी हुई है, उसका जब योग करेंगे तो वो 34 आता है। तो लक्ष्मी प्राप्ति का एक विलक्षण यंत्र है, उसको चौंतीसा यंत्र बोलते हैं। तो जो लोग भी डेली रूटीन का काम करते हैं, जो दुकानदार हैं, जो फेरी वाले हैं, जो खोमचे वाले हैं, या जो स्टाफ है, जो कर्मचारी है, वे लोग भी अपने आप को डेवलप करने के लिए, अपनी इनकम को बढ़ाने के लिए चौंतीसा यंत्र की मुद्रिका धारण कर सकते हैं। बहुत से लोगों को आपने देखा भी होगा। और साथ ही साथ गोमती चक्र की अंगूठी भी आती है, वो भी इसी काम के लिए आती है, लक्ष्मी को जागृत करने के लिए या अपनी इनकम को बढ़ाने के लिए। रत्नों के बारे में मैं हमेशा बोलता हूँ, तो अपनी राशि के जो भी त्रिकोण हैं उनके रत्न धारण करने को ही भाग्यवृद्धि रत्न लॉकेट कहा जाता है। हम जो भाग्यवृद्धि रत्न लॉकेट का निर्माण करते हैं उसमें बीसा यंत्र और जोड़ देते हैं, जिससे वो और ज़्यादा उपयोगी या पावरफुल बन जाता है। तो आप हीरा, पन्ना, नीलम, रत्न या उपरत्न धारण करेंगे, इस स्थिति को ही भाग्यवृद्धि रत्न लॉकेट कहा जाता है। आप में से वे लोग जो बिजनेस पर्सन हैं, अपनी राशि के लक्ष्मी योगों को, धन योगों को बलवान बनाना चाहते हैं, तो उन लोगों को वृषभ राशि का लक्ष्मी योग रत्न लॉकेट धारण करना चाहिए। इसमें 4 रत्न आएंगे जो आपकी राशि के लक्ष्मी योगों को बलवान बनाएंगे और आपकी फाइनेंशियल नीड पूरी होने का रास्ता बनाएंगे। तो भाग्यवृद्धि रत्न लॉकेट या चौंतीसा यंत्र की अंगूठी, भूमि भवन कलश या फिर लक्ष्मी योग रत्न लॉकेट, ज़्यादा जानकारी के लिए स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क कर सकते हैं या व्हाट्सएप नंबर है उस पर मैसेज डाल सकते हैं। ये था मासिक राशिफल सितंबर 2023। आपकी जन्म कुंडली में से एक ग्रह चंद्रमा को आधार बना करके मैंने बतलाया है। आप चाहें तो अपनी जन्म कुंडली के संदर्भ में इस राशिफल को और सटीकता से जान सकते हैं, क्योंकि जन्म कुंडली आपकी अपनी है और आपकी डिटेल से ही बनती है। जब जीवन में समस्याएं ज़्यादा हो, भविष्य में झांकना हो या बहुत बड़ा कोई डिसीजन लेना हो, तब अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण जरूर करवाना चाहिए। तो ऐसी स्थिति में आपको स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर संपर्क स्थापित करना है। आप कोई भी कंट्री में रहते हो, आप कोई भी सिटी में रहते हो, अपने कन्वीनियंट टाइम पर आप बातचीत कर सकते हैं, अपनी कुंडली पर विश्लेषण कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं और हम आपकी समस्याओं का समाधान ढूंढ करके निकाल सकते हैं, बातचीत से निकाल सकते हैं, सरल से सरल या फिर आपकी जैसी भी सामर्थ्य है उसके अनुसार।
तो आपको अपॉइंटमेंट फिक्स करके आप और मैं ही बातचीत करेंगे, बीच में तीसरा कोई भी नहीं होगा, इसलिए अपनी पर्सनल से पर्सनल या अपनी हर समस्या के बारे में डिस्कस कर सकते हैं। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का, घर के छोटे छोटे बच्चों का और घर की महिलाओं का, कन्याओं का बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।